हाई दोस्तों कैसे हो सब और क्रेशन स्टूडियो के इसने ब्लोग में आप सब का स्वागत है आज हम एलोवेरा के फायदे और उप्पयों के बारे में बात करेंगे दोस्तों एलोवेरा के कई फायदे हैं लेकिन लोगों को ये सारे फायदे पता नहीं होते हैं एलोवेरा जूस अच्छी हैल्ध और एलोवेरा जल को खुभ सूरती के लिए इस्तमाब करें तो इससे कई हैरंतगे फायदे हो सकते हैं एलोवेरा को किसी परिचे की जुरत नहीं अपने गुनों के चलते इसने ब्यूटी और हैस दोनों शेत्रों में धूमचा रखी है आप स्वश्ष शरीर के लिए एलोवेरा जूस पी सकते हैं और खूबसूरत और बेदाग त्वचा पाने के लिए एलोवेरा जूस लगा सकते हैं चाहे सन बर्न हो, बेजान त्वचा हो, कट गया हो, छिल गया हो, उलजे बाल हो एलोवेरा आपको ख़ी त्वचा और बालों की समस्या से निजाद दिलाता है अगर आपके शरीर में दाग दब्बे हैं, तो एलोवेरा जेल के साथ निम्बू की कुछ बूंदे बिलाएं और इसका इस्तमार रात को सोने से पहले करें इसका इस्तमार हो जाना करें और आपके दाग दब्बे कम दिखाई देंगे अलोवेरा का किसी में किसी रूप में इस्तमाल करने से आपकी स्केन, बाल और पूरी हेल्थ के लिए बेहेद फायदमंद रहता है आप अलोवेरा चेहरे पर भी कई तरीके से इस्तमाल कर सकते हैं लिमिटिड मात्रा में ऐलोवेरा घचु तापकी हेल्थ के लिए भी पैदनल्द हो सकता है दिन की शुरुआत ऐलोवेरा जल ड्रिंक के साथ करें अगर आपके पास ऐलोवेरा का पोड़ा है तो आप और्गैनिक ऐलोवेरा जल भी बना सकते हैं और जिन लोगों की नजर में ये मुश्किल काम है तो वैं बजार से अलोवेरा जल असानी से खरी सकते हैं अलोवेरा के इसके अलावा भी अने को फाइदे होते हैं अलोवेरा में सूरे की पराबैंगने किर्णों से बचाने की किशमता होती है ऐसे में इसका एक संस्क्रीम की तारा इस्तमाल हो सकता है इसके एंटि आक्सिडेंट नवी को बनाए रखने में मदद करते हैं इसका इस्तमाल मौश्राइजर के निर्मान में किया जाता है क्योंकि यह किसी भी किसम की दोचा पर उत्तम सिध होता है अलोवेरा से अब सर दर्द पर भी आराम पास सकते हैं इसके लिए अलोवेरा जल ले और इसमें थोड़ी मात्रा में दारू हल्दी का चूर मिला ले इसे गर्म करके दर्द वाले स्थान पर बांधे इसे बात और कफ दोश की करण होने वाले सिंटर से आराम होता है आप अलोवेरा के और श्रद गुण से आँखों की बिमारी का इलाज भी कर सकते हैं अलोवेरा जल को आँखों पर लगाएंगे तो आँखों की लालीमत खटम होती है यह विशानु से होने वाले आँखों के सूर्जम में लाबधाएक होता है एलवेरा का अश्यद्य को आखों की लिए बहुती फाइदेमन होता है आप एलवेरा की गुद्दे पर हल्दी डालकर थोड़ा गरम कर ले इसे आखों परवादने से आखों के तर्ट का इलाज होता है साथ ही कांदर्ट में भी एलवेरा से लाख मिलता है इसकी लिए एलवेरा के रस को हल्का गरम कर ले इस कांद में दर्थ हो रहा है उसकी दूसी तरफ के कांद में दो दो मुन टपकाने से कांद में दर्थ में अरा मिलता है साथ ही खासी चुकाम में एलवेरा के भी अनेकों फाइदे है अगर आप डेंडर्फ या डेंडर्फ से जूरी समस्या जैसे पप्रिदार सिर्की तवच्छा और इसकी खुलजिली जैसे समस्या से परिशान है तो अलवेरा युक्त शेंपू आपकी समस्याओं का समाधान है डेंडरफिया तो औरी सकेल्प या सकेल्प में किसी भी तरह के इनफेक्शन की वज़े से होता है एल्यवेरा जेल इन सभी समस्याव का समादान है यह डेट स्किन, सेल्स को निकालने और पोर्स को लिख साथ की एल्यवेरा डाईजेशन में भी मदद करता है रोजाना एलोवेरा जूस पीना अच्छी आदत है एलोवेरा के इस्तमाल से डाइजेशन अच्छा होता है और अलसर से भी राहत मिलती है लेक एक खास बात पाद हम दोखे एलोवेरा का इस्तमाल जब भी करे तो डॉक्टर की सला से करे इसके साथ हम आप से लेते हैं अल्विरा और अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आई है तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले साथ ही अगर हमारे आप इस चैनल पे नए है तो हमारे इस चैनल को सुस्क्राइब करना ना भूले